हलो फ्रेंड, वेलकम टू माई यूटूब चैनल, ब्यूटी वाई डिजाइन में आपका बहुत बहुत स्वाबत है फ्रेंड, साज हम आपके साथ कुछ ऐसे पैक सेयर करने वाली हूँ यदि आप इसका इस्तेमाल करते हैं, आपके फेस पे दाग हैं, धब्बे हैं, चाईया हैं बदलते मौसम से आपके स्कीन पे अनिक प्रकार की प्राबलम हो जाती है जैसे मौसम में बदलाव होता है वैसे आप देखते हैं कि आपके इस दिन पर भी बदलाव होने लगता है जिससे आप बहुत परिसान होते हैं कि मेरा फेस इस तरह से क्यों हो रहा है तो उसके लिए हम आपको फ्रेंड्स कुछ ऐसे आज पैक बताने जा रही हैं जो आप इम्रिकी लोग इसका इस्तिमाल कर सकते हैं, कोई side defect भी नहीं होगा, तो फ्रेंड्स चैनल पे पहली बार आए हो, तो चैनल को जरूर सस्क्राइब कर लिजिएगा, ताकि इस तरह कि जो भी वीडियो हो, हम आउके पास पहुचा सके, यदि फ्रेंड्स, आपके फेश पे दाग हैं, धब्बे हैं, छाइया पड़ गई हैं, छाइयों से आप बहुत परेसान होते हैं, यह बहुत ही एक बड़ी समस्या है, सब को लगभग लगभग छाइया पड़ने ही लगती हैं, जिससे बहुत दिक्कते आती हैं, तो उसके लिए आज जो हम आपको बताने जा रहे हैं, यदि आप इसका इस्तिमाल करती हैं, तो छाईयों से तो आपको बिल्कुल छुटकारा मिल जाएगा, दाग धब्बे हैं, तो भी धीरे-धीरे कम होने लगेंगे, आपके फेस पे इस्ट्रा ग्रो भी यहलाता है, आप अपने फेस को कच्चे दूद से गोरा बना सकती हैं, फेस पे चमक ला सकती है, कच्चे दूद क्या करता है, आपके फेस पे स्कीन लाइटिंग का काम करता है, आपके फेस को गोरा करने में सहायता करता है, अच्छा साव मस्चराइजर देता है, दाग धब्बे दूर करता आपके फेस पे कोमलता लाता है, आपके फेस पे चमक लाता है, कच्चे दूद में बहुत ही अच्छी वीटामिन पाई जाती है, जो आपके फेस के लिए बहुत ही perfect है तो फ्रेंड जब आप सुबर सो कर उठते हैं सबसे पहले अपने फेस को आप थोड़ा सा पाने से साफ कर लीजिएगा फेस साफ करने के बाद आपको क्या करना है कच्छा दूद लेना है पके दूद का इस्तिमाल ना करें कियोंकि उसमें विटामिन्स की कमी हो जाती है जो कच्छा दूद होता है आपके फेस के लिए बहुत परफेक्ट होता है दो से तीन चम्मच आप कच्छा दूद लीजिएगा उसमें आपको फ्रेंड से यदि आपके फेस पे छाईया है तो आप उसमें दो से चार बूद नीवू का रस मिलाएगा और आपको मिलाना है उसमें ब्रेकिंग सोडा जो खाने वाले जिसको हम कहते हैं मीठा सोडा जो खाने में इस्तिमाल किया जाता है इसे आप दो से तीन चुटके उसमें मिला लेजिए उसके बाद अच्छी तरीके से मिक्स कर लें आपके पास एलोवेरा जिल हो तो उसको भी आप एक से आधा चमच उसमें मिला सकते हैं उसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लें पूरे फेस पे आप इसी अपलाई करें 2-3 मिनट तक आप अपने फेस का आप हलके हाथों से मसाज करें 2-3 मिनट उसके बाद 15-20 मिनट बाद अपनर्मल पानी से या गुनगुने पानी से अपने फेस को साफ कर लीजिएगा प्रेंड्स रोजाना आपको इसका इस्तेमाल करना है तीसरे दिन आप ब्रेकिंग सोडा प्रेंड्स रहां आपको इसका हम सेरे ढांना आप着